हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गूगल एक्सप्लेन the take के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IMEI numbers के बारे में। तो आप सबको पता होगा कि IMEI number एक होता है फ़ोन का यूनिक नंबर होता है वो एक फ़ोन के लिए। लेकिन क्या इस नंबर की इंपॉर्टेंस है, क्या ये आपको छुपा के रखना चाहिए, या क्या इस नंबर को आपको दूसरों को देने से डरना चाहिए, या क्या इस नंबर को आपको एक ऐसे सेफ लोकेशन पर रखना चाहिए, कभी इसकी ज़रूरत आपको पड़ सकती है। ये सब चीज़ें शायद आपने कभी सोची नहीं होंगी या शायद आपको पता नहीं होंगी कि क्या इसकी इंपॉर्टेंस है। तो आज इस वीडियो में हम इसी सब के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। उसी के साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आगे आने वाली ऐसी ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स कि IMEI number होता क्या है। हो सकता है कि कुछ लोगों को पता भी ना हो कि IMEI number exactly होता क्या है। IMEI number friends एक 14 डिजिट्स का नंबर है जो कि हर डिवाइस के लिए एक यूनिक नंबर होता है, हर फोन के लिए एक यूनिक होता है। अगर आपके पास एक फ़ोन है, दूसरे बंदे के पास सेम मॉडल का एक दूसरा फ़ोन है, तो हर डिवाइस का एक अलग अलग IMEI number होता है जिसके बेसिस पर आप उसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बेसिकली आप इसे आधार कार्ड से कंपेयर करके देख सकते हैं। जैसे कि आपके पास एक आधार कार्ड होता है, हर बंदे के लिए एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है जिससे उसको आइडेंटिफाई आप कर सकते हैं कि उसका आधार नंबर कितना है। ऐसे ही हमारे पास फोन्स के लिए भी एक आधार कार्ड के जैसे नंबर है, उसको हम बोलते हैं IMEI number. 14 digits का एक नंबर होता है फ्रेंड्स। बेसिकली जो पहले 8 डिजिट्स होते हैं वो आपको बताते हैं फोन का ब्रांड और फोन का मॉडल नंबर। जैसे कि अगर आप बात करें सैमसंग का, अगर आपके पास कोई फोन है सैमसंग का, मान लीजिए आपके पास नोट 8 है फ्रेंड्स, तो आपके पास जो पहले 8 डिजिट्स होंगे IMEI number के, वो आपको बताएंगे कि आपके पास कौन सी कंपनी का फोन है और कौन सा मॉडल है। जो बाकी के 6 डिजिट्स होते हैं 14 में से, वो आपको बताते हैं एक ऐसा यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जिससे आप हर एक डिवाइस को अलग से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो I hope इतना आप समझ गए होंगे। इसके बाद हम बात करते हैं कि क्या इसको छुपा के रखना ज़रूरी है और क्या आपको एक ऐसी इस नंबर को सेफ लोकेशन पर रखना ज़रूरी है, क्या ये नंबर आपके कभी काम आ सकता है नहीं। तो मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स कि अगर आपका मान लीजिए फ़ोन खो जाता है तो ये नंबर आप यूज़ कर सकते हैं अपने फ़ोन को ट्रैक करने के लिए। कैसे, ये मैं आपको बताता हूँ। अगर आप मान लीजिए आप अपना फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, अपने फ़ोन पर नेटवर्क्स आपके फ़ोन पर आ रहे हैं, तो जो कैरियर है फ्रेंड्स जिसका आप नेटवर्क यूज़ कर रहे हैं उसके पास बेसिकली दो इन्फॉर्मेशन रहती हैं। पहली इन्फॉर्मेशन है आपके सिम के बारे में, आपका सिम नंबर क्या है, कौन से टावर से आप नेटवर्क्स ले रहे हैं और ये सब इन्फॉर्मेशन जो सिम से रिलेटेड है। दूसरी जो इन्फॉर्मेशन डिवाइस की रहती है वो है जस्ट IMEI number friends. जो उनके पास डिवाइस की इंफॉर्मेशन रहती है वो होती है IMEI number. वो आपके IMEI number को ट्रैक करते हैं। बेसिकली उनके पास एक रहता है ऐसा नंबर जिससे वो कभी भी आपके फोन को ट्रैक कर सकते हैं और वो जान सकते हैं कि इस IMEI number का जो फोन है इसके अंदर कौन से नेटवर्क्स यूज हो रहे हैं। तो लेट कीजिए, मान लीजिए अगर आपका फोन खो जाता है, आप अपने IMEI number को ब्लॉक लिस्ट में डाल सकते हैं फ्रेंड्स। बेसिकली आप उसको ट्रैक कर सकते हैं कि इसके बाद उसमें कौन सा सिम यूज हो रहा है, क्या उसके नेटवर्क्स, कहां से उसके नेटवर्क्स आ रहे हैं। और अगर उस फ़ोन में उसके बाद कोई सिम यूज़ होता है तो उसको आप ट्रैक कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से फ्रेंड्स, क्योंकि अगर उस फ़ोन पर नेटवर्क्स आते हैं उस IMEI number को ट्रैक किया जा सकता है। तो ये बेसिकली एक तरीका है जिससे आप अपने फ़ोन को ट्रैक कर सकते हैं। मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाई थी फ्रेंड्स एक्सप्लेनिंग the take की, मैं आपको उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ऊपर कार्ड्स में भी दे दूंगा। वहां पर आपको ये पता चल पाएगा कि नेटवर्क्स को यूज़ करके कैसे फ़ोन्स को ट्रैक किया जा सकता है। तो बेसिकली अगर आपका IMEI number आपके पास है, अगर आपने उसको सेफ लोकेशन पर कहीं पर रखा हुआ है, अगर आपका उसके बाद कभी फोन खो जाता है, उसके बाद आप अपने IMEI number को यूज कर सकते हैं अपने फोन को ढूंढने के लिए। इसके बाद हम बात करते हैं कि क्या अगर आपका IMEI number किसी और बंदे के पास है तो क्या वो खतरनाक हो सकता है या क्या वो किसी ऐसी चीज के लिए यूज कर सकता है उस नंबर को जो आप नहीं चाहते, जो एक गलत बात है। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि बेसिकली IMEI number को आप लीगली चेंज नहीं कर सकते हैं, वो एक डिवाइस का फिक्स्ड नंबर होता है, लीगली वो बैन है फ्रेंड्स, इलीगल है। अगर आप IMEI number को चेंज कर सकते हैं फिर भी ऐसा इम्पॉसिबल नहीं है, IMEI number को चेंज किया जा सकता है। इवन सॉफ्टवेयर्स हैं कुछ ऐसे जो क्लेम करते हैं रूट करने के बाद फ़ोन को कि वो आपके फ़ोन का जो IMEI number है वो चेंज कर सकते हैं। तो बेसिकली होता ऐसा है फ्रेंड्स कि अगर आप अपना IMEI number किसी को बता देते हैं और उसके पास कोई ऐसा फ़ोन है जो उसने चुराया हुआ है, वो तब तक उस फ़ोन को नहीं यूज़ कर सकता जब तक वो उस फ़ोन का IMEI number नहीं चेंज कर सकता। लेकिन जो IMEI number वो फिल करेगा वो भी डिपेंड करता है कि वो किसका है। तो बेसिकली अगर आपका IMEI number net पर लीक हो जाता है या किसी को आप बता देते हैं, अगर उसके पास कोई चुराया हुआ फ़ोन है और वो उस फ़ोन में वो वाला IMEI number डाल के यूज़ करना उसको शुरू कर देता है, तो बेसिकली आपके फ़ोन का एक क्लोन तैयार हो जाता है। क्लोन आप समझते होंगे फ्रेंड्स, रोबोट्स की दुनिया में आप बहुत बार क्लोन का नाम सुनते हैं कि बंदे को क्लोन किया गया, अभी हाल ही में एक बंदर को भी क्लोन किया गया, एक बंदर के जैसा एग्जैक्टली दूसरा बंदर साइंटिस्ट ने बना दिया, तो इसको हम क्लोनिंग बोलते हैं। बेसिकली आपके फोन के IMEI number का एक दूसरा क्लोन बन जाएगा जिसमें भी एग्जैक्टली सेम IMEI number होगा। तो यही था इस वीडियो में फ्रेंड्स। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है, अच्छी लगी है, तो इसको लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोस बनाते रहते हैं फ्रेंड्स। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।